जी आपने बिल्कुल सही सुना, जल्दी जेल जाने वाले हैं रिया, Showik, दीपेश, मिरांडा, ये सारे जो लोग हैं जो सुशांत के बहुत करीबी थे, NCB ने फाइनली चार्जशीट दाखिल कर दी है और इन लोगों के लिए बहुत बड़ी दिक्कत हो चुकी है। आप सोच रहे होंगे भाई एकदम से ऐसा क्या हो जाता है, इनको तो बेल मिल चुकी थी, बहुत से लोग बोल रहे थे रिया को तो जस्टिस मिल चुका है, Showik को तो जस्टिस मिल चुका है और सुशांत का सुसाइड है, तो ये एकदम से क्या हुआ कि NCB चार्जशीट दाखिल कर रही है और इस चार्जशीट के अंदर भाई नाम आ जाता है रिया Showik का, वही Deepesh Sawant, वही मिरांडा का, तो एकदम से क्या हुआ है ना, हतप्रभ हो गए। अब बॉलीवुड कुछ नहीं बोल रहा, ये वही बॉलीवुड जो जस्टिस फॉर रिया की मुहिम चला रहा था, ये वही तापसी पन्नू अब गायब है क्योंकि अब जस्टिस फॉर तापसी की मुहिम कौन चलाएगा ये सोच रही है, ना रिया चला सकती है ना तापसी उसकी चला सकती है, तो ये दोनों ही अब घिर चुके हैं। इनकम टैक्स की रेट पड़ चुकी है तापसी पे क्योंकि ये टैक्स चोरी कर रहे थे और यहाँ पे Rhea Chakraborthy के खिलाफ NCB मूव कर चुकी है। तो अब देखो क्या मामला है, मैं आपको पहले बता देता हूँ कौन कौन सी धाराएं लगाई है। तो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि इस Rhea Chakraborthy और Showik जो है उसका भाई, इसके खिलाफ कौन कौन सी धाराएं लगी है। तो NCB ने सेक्शन 20 बी, 27 ए, 28, 29, 30 Rhea Chakraborthy के खिलाफ लगाई है और जो उसका भाई है उसके खिलाफ लगाई है 20 बी, 28, 29। तो भैया इसके अंतर्गत ये जो धाराएं लगी है 15 से 20 साल कम से कम ये जाएगी, ये लड़की और इसका भाई 15 से 20 साल के लिए जाएगा। अब आप समझ रहे होंगे कि यार ये इतना गंभीर है तो पहले बेल कैसे मिल गई। ऐसे ही होता है जी सर, हमारी कानूनी व्यवस्था ऐसी है। लेकिन इस बार NCB ने अच्छे से बहुत टाइटली ओवर टाइम करके कहीं पे कोई कमी ना रह जाए इस तरह से ये चार्जशीट दाखिल की है। इसमें यह अहम Deepesh Sawant जाने वाला है जेल, Rhea Chakraborthy जाने वाली है जेल, Showik जाने वाला है जेल और Samuel Miranda जाने वाला है जेल। ये सारे वो लोग हैं जो ड्रग्स के आदी थे, जो ड्रग्स का कारोबार कर रहे थे। तो ये लोग तो बहुत अच्छे से घिर चुके हैं। आप अंदर ही अंदर मुझे पता है खुश हो रहे होंगे, है ना, सब कोई खुश हो रहे हैं, लेकिन बॉलीवुड जल रहा है, बॉलीवुड रो रहा है, क्योंकि ये सारे के सारे वो लोग हैं जो खुद भी इस, इन सब चीज़ों में लिप्त हैं। ये सारा का सारा जो कराची वुड है, आप इसका अगर इतिहास उठा के देखो, संजय दत्त जीवंत उदाहरण है जो भैया अच्छे से लाइमलाइट में है क्योंकि ड्रग्स के इतने बड़े नशेड़ी रहे तो बॉलीवुड तो इन चीज़ों में लिप्त रहा है। और इन्होंने ये हर तरह से कोशिश की कि सुशांत जो आज हमारे बीच में जीवित नहीं है उसके ऊपर सारा का सारा आरोप मर दो कि वो था नशे का आदी। आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, देख सकते हैं, क्योंकि आपने इस पूरी न्यूज़ को अच्छे से सुना और देखा है। अब मैं आपको बता दूं कि 11,700 पन्ने की चार्जशीट है। जी हाँ, हार्ड कॉपी 11,700 पन्नों की और उसके अलावा 50,000 पन्नों की सॉफ्ट कॉपी है, मतलब डिजिटल कॉपी है। अब ये टोटल मिला के कंबाइंड पहुंच जाती है 62,000 अप्रॉक्स। तो यानी कि इतने पन्नों की चार्जशीट है जिसके अंदर इनके कथड़े चिथड़े खोल दिए, मतलब सब कुछ इनका इतिहास खोल दिया है। इनके व्हाट्सएप चैट जो इनके डिवाइसेस लिए थे, ध्यान होगा गुजरात फॉरेंसिक में भेजे थे, तब हरजाना बोल रहा था भाई क्या निकल के आया इतने दिन हो गए। जी हाँ, वो जो डेटा आया था 70,000 से ज़्यादा का डेटा आया था, उसमें से इन्होंने चार्जशीट में जो यूज़ किए हैं, जो इनके जो जो नाम है इनके खिलाफ जो अहम है वो यूज़ कर चुके हैं। अभी ये रिया Showik ये सब बेल पे बाहर हैं, आपको पहले बता दूं बेल मिल चुकी है, तो इस वजह से अभी NCB इनको गिरफ्त नहीं करेगी, इनको गिरफ्तार नहीं करेगी। इनकी गिरफ्तारी कब होगी आपका सवाल यही होगा, मैं जानता हूं।
तो इनकी गिरफ्तारी तब होगी जब कोर्ट के अंदर ये चार्जशीट जाएगी। कोर्ट जो जज साहब है वो सारी चीज़ों को पढ़ेंगे और उसके बाद फैसला देंगे। तो उस चीज़ का इंतज़ार अब रहे। लेकिन मैं आपको बता दूं जो और जो आठ जो लोग हैं वो पहले से ही अभी कस्टडी में है। जी हाँ, आठ पेडलर्स ऐसे हैं जो कस्टडी में हैं, जिनके खिलाफ भी चार्जशीट दाखिल हो चुकी है और रिया और जैसे लोग तो अभी बेल पे बाहर हैं, लेकिन बहुत जल्द ये भी जेल जाने वाले हैं, ये बचेंगे नहीं, इनका नंबर आ चुका है। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था भैया, व्हाट्सएप डेटा, इमेजेस, फोटोज़, जितने इन्होंने चैट्स की, इनके कॉल रिकॉर्ड्स, इनके ऑडियो क्लिप्स, सब कुछ निकल चुके हैं। सारा का सारा डेटा NCB के पास आ चुका है और NCB ने उस सारा का सारा यहाँ पे उपयोग किया है। तो आप समझ सकते हो आपका पूरा इतिहास जो आप डिलीट कर चुके थे, अपने फ़ोन को फॉर्मेट कर चुके थे, अपनी पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर चुके थे, अपने लैपटॉप की हार्ड डिस्क उड़ा चुके थे, वो सारा डेटा आ चुका है। आप सोचे आप सुरक्षित हो चुके हो, लेकिन कानून, एजेंसियां बहुत सक्षम है। अव्वल दर्जे की टेक यहाँ पे यूज़ हुई है, अव्वल दर्जे की टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है और उसके माध्यम से इनका सारा का सारा इतिहास सामने आ चुका है। इन्होंने सोचा हम बच गए, लेकिन ये बचे नहीं। तो जी कहते हैं ना, बुरा करोगे तो बचोगे नहीं, तो वही चीज़ हो गई कि इन्होंने बुरा किया और सोचा किसने देखा। जी आपके अंदर बैठे परमात्मा ने सब देखा, आपके अंदर बैठे परमात्मा ने आपकी हर एक चीज़ का ब्यौरा रखा है और उसके हिसाब से अब आपको मिल रहा है। देखो कैसे फंसे हैं आप। आपने देखा जब पहले रिया गई थी तो कैसे ये बॉलीवुड कूद पड़ा था, आप ध्यान देना इस चीज़ को। जब पहले Rhea Chakraborthy को जेल में डाला तो पूरा बॉलीवुड निकल के आया इनके समर्थन में। तापसी पन्नू याद है, हैं? रोजेज आर रेड है, याद होगी ना? तो ये वही तापसी पन्नू आज नहीं बोल पा रही है, ट्वीट नहीं कर पाई बंदी। क्यों? क्योंकि खुद के घर पे इनकम टैक्स की रेड है, क्योंकि खुद चोरनी है। एक चोर दूसरे चोर का साथ देगा कि नहीं देगा? देगा, समझना, एक चोर दूसरे चोर का साथ देगा। तो जो कहते हैं ना चोर चोर मौसेरे भाई, वही वही है इनकी असलियत। मैं आपको हर बार ये इसीलिए बोलता हूं कि ये सारे चोर हैं, एक चोर का साथ दूसरा चोर ही देगा। तो अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू, आप बोल रहे हो पर्सनल वेंडेटा है? नहीं जी, इनकम टैक्स सिर्फ यहां पे रेड नहीं कर रही है। आप गूगल सर्च करके देखिए इनकम टैक्स की पूरे इंडिया में कहां कहां रेड चल रही है। तो इनकम टैक्स तो हर साल करती है, पूरे टाइम रेड कर रही है। तो फिर आप कैसे कह सकते हो भैया पर्सनल वेंडेटा सिर्फ तापसी और उसके ऊपर है, इनकम टैक्स तो कुछ कर ही नहीं रहा। नहीं जी, आप गलती कर रहे हो, आप चोरी करोगे तो आपके ऊपर रेड पड़ेगी, ठीक है। तो आप ये विक्टिम कार्ड नहीं खेल सकते। रिया ने सोचा भैया लड़की होके लड़की वाला विक्टिम कार्ड खेल लूं, और इन्होंने सोचा भैया बॉलीवुड वाले हैं हम विक्टिम कार्ड खेल ले, सॉरी। तो ये उसी तरह है, बुरे कर्म आप करो तो आप उससे बच भी नहीं सकते। तो यार आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि ये बहुत लंबे वाले जाने वाले हैं, पंद्रह से बीस साल ये लिटरली जेल में सड़ने वाले हैं। और NCB इस बार बहुत, मतलब समीर वानखेड़े जी यहाँ पे बहुत क्लियरली संकेत दे चुके हैं, बहुत क्लियरली कि भाई अब वो नहीं चलेगा। जब सस्पेंड कर दिए थे अपने अधिकारियों को, क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा भैया यहाँ पे ढील नहीं चलेगी, हम यहाँ पे इतनी मेहनत करके गिरफ्त करते हैं और उनको इतने इजीली बेल मिल जाती है, नहीं ढील नहीं चलेगी। अपने ही अधिकारियों को सस्पेंड किया, उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन बैठाई है।
और अब यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि भैया जो चार्जशीट हुई है इसमें कहीं पे भी इन्होंने ढील नहीं बरती है। इनकी पूरी मंशा है कि ये लोग गिरफ्तार हुए, जेल में सड़े। गलत करोगे तो जेल में सड़ने भी चाहिए, बिल्कुल सड़ने चाहिए। अगर आप गलत हो, आपके कर्म गलत है, तो आप जेल में ही सड़ने चाहिए, ठीक है। तो भाई अब यही होने वाला है, अब ये लोग जेल में सड़ने वाले हैं। तो यार आप अगर अभी तक ये सोच के बैठे थे, आप ये सोच के बैठे थे भैया रिया का कुछ नहीं होगा, तो बिल्कुल होगा, बहुत बुरी तरह बुरी हालत में रहेगी। तो भैया अभी तो पोस्टर से गायब किया था बेचारी को, अब हर जगह से गायब होगी क्योंकि जेल में उसके पोस्टर छपेंगे। तो यार गाइस इस वीडियो में इतना ही है। आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर गलत रास्ते पे चलोगे तो आगे जाके आपको पता है क्या मुहावरे के तौर पे बताया जाएगा कि भैया सही रास्ते पे चलो नहीं तो Rhea Chakraborthy आ जाएगी। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। तो अब आप इस चीज़ को समझ लो, सही रास्ते पे चलो, सच बोलो, कोई ज़रूरत नहीं है बॉलीवुड की चमचागिरी करने की। Rhea Chakraborthy जा रही है, Deepesh Sawant जा रहा है, Showik जा रहा है, Samuel Miranda जा रहा है। गलत करोगे तो गलत भुगतोगे भी, आप जेल बिल्कुल जाओगे। बाकी देखना रहता है दीपिका, श्रद्धा, सारा अली खान, रकुल प्रीत सिंह, इनका क्या होता है, अर्जुन रामपाल का क्या होता है, यह अभी सामने नहीं आया है क्योंकि ये लोग भी इस चीज़ में लिप्त हैं। अब NCB ने इसको किस तरह से मूव किया है, 33 जो नाम है, 33 लोग अक्यूज्ड है, उनकी पूरी लिस्ट अभी तक नहीं आई है, तो उसका इंतजार है और मैं उम्मीद करता हूं वो आ जाएगी तो हम उस पर चर्चा जरूर करेंगे। बाकी जो भी होगा अच्छा होगा, क्योंकि कहा गया है ना कि भैया भगवान को पकड़ के चलो तो कुछ बुरा नहीं होता, तो कुछ सोच के ही मैं कहता हूँ। अब आप देख भी रहे हो। बाकी आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, ओ एस के डी मेरा यूज़र नेम है। जय हिंद।